ली थी। अब महारानी को इतना किसी पे विश्वास होता नहीं, इसलिए फार्मा क्या करता है कि उन दवाइयों से पहले उनका ब्लड सैंपल लेता है और उनको दिखाता है कि उनके शरीर के अंदर कितना ज़्यादा इन्फेक्शन हो चुका है। इसलिए फार्मा दो दो कप्स तैयार करता है जिनमें वही दवाई होती है, एक खुद पीता है और एक महारानी को पिलाता है। अब महारानी को वो दवाई पीने के बाद काफ़ी अच्छा लग रहा था, इसलिए लाटे वहाँ पे मत सॉरी फार्मा वहाँ पे बहुत ज़्यादा खुश हो जाता है कि अब धीरे धीरे महारानी ठीक हो रही है और महारानी को बताता है कि इसमें आपको तीन से चार महीने लगेंगे ठीक होने में, इसलिए वो वहाँ से चले जाते हैं। अब हम लोग देखते हैं कुछ टाइम बाद में महारानी को वो वापस मिलने के लिए आया होता है, क्योंकि महारानी का चेकअप करने के लिए आया होता है, इसलिए वो महारानी से मिलता है और बोलता है कि धीरे धीरे आप ठीक हो जाएगी। महारानी बोलती है मेरी तो जीने की इच्छा ही खत्म हो गई थी, पर मेरे छोटे बेटे ने मेरे अंदर वो जीने की इच्छा जगाई जिससे कि मैं यहाँ पे आज जी पाई हूँ और तुम्हारी दवाई ने तो मेरे लिए कमाल ही कर दिया। और वो ये सब कहते हुए महारानी के रूम से बाहर चला जाता है और वो ये सोचता है कि मुझे आम लोगों के लिए भी ये दवाई बनानी चाहिए। और हम लोग उसके डैड को देखते हैं, उसके डैड बहुत ज़्यादा खुश होते हैं कि आखिरकार उसने दवाई बना ली। अब महारानी उन दोनों को ही बहुत ज़्यादा सम्मानित करती है, उसके डैड को और उसको सम्मानित करती है और उसको एक मेडल देती है जिससे कि वो अपनी केमिस्ट की शॉप कहीं पे भी ओपन कर सकता है। अब फार्मा के लिए ये सब बहुत ही ज़्यादा खुशी की बात थी, क्योंकि फार्मा ये सब सोच ही रहा था कि वो अपनी केमिस्ट यानी कि एक मेडिकल की दुकान कहाँ पे लगा सकता है, इसलिए वो काफ़ी ज़्यादा वर्कर्स को इकट्ठा कर लेता है और अपनी एक मेडिकल शॉप ओपन करने के लिए तैयार हो जाता है। वो अपनी मेडिकल शॉप का नाम कुछ बहुत ही ज़्यादा यूनिक रखता है, यानी कि अनदर वर्ल्ड मेडिकल शॉप ऐसा कुछ रख देता है, जो कि बहुत ही ज़्यादा सुनने में अच्छा होता है। और धीरे धीरे करके उसकी मेडिकल शॉप का काम भी शुरू हो जाता है और हम लोग देखते हैं कि उसकी मेडिकल शॉप भी बनकर तैयार हो जाती है, जो कि हम लोग नाम देख सकते हैं ये अनदर वर्ल्ड मैजिक ऐसा कुछ नाम था। अब आप लोग समझ सकते हैं। और वहाँ पे उसकी टीचर भी आ जाती है और टीचर भी बहुत ज़्यादा खुश होती है कि तुमने इतनी छोटी एज में इतना बड़ा बिजनेस खोल दिया है, तुम काफ़ी आगे जाओगे। तभी हम लोग वहाँ पे देखते हैं एक लालची व्यापारी भी आ जाता है, जो कि आपको तो पता है हर एक सीरीज में देखने को मिल ही जाएगा ऐसा लालची व्यापारी। वो आके बोलता है कि यहाँ का मालिक कौन है, तो फार्मा उसे बताता है कि यहाँ का मालिक मैं हूँ, बताइए आपको क्या काम है। तो वो बताता है कि तुम मेरे साथ मिलके काम कर लो जिससे कि हम लोग काफ़ी पैसा कमाएंगे। पर फार्मा ये सब बोल देता है कि नहीं, मुझे कोई पैसा नहीं कमाना है, मुझे तो बस अपने साथ ये काम करना है, मैं कोई फ़ायदे के लिए ये सब नहीं कर रहा हूँ, मुझे तो बस आम लोगों की मदद करनी है जिससे कि उन्हें दवाइयाँ आसानी से आसान रूप से मिल सके। पर वो वहाँ पे मानने को तैयार ही नहीं था, इसलिए इसलिए उसकी टीचर उस व्यापारी को धमकाने लगती है और बोलती है तुम्हें यहाँ से चले जाना चाहिए। और हम लोग देखते हैं कि उसकी केमिस्ट की शॉप ओपन तो हो गई थी, पर वहाँ पे सिर्फ दो ही वर्कर थे, एक वो और एक उसकी टीचर। और वहाँ पे हम लोग देखते हैं कि लाटे भी आ जाती है और वो बोलती है मुझे भी कोई जॉब मिलेगी, तो वो उसको एक सेल्स गर्ल की जॉब दे देता है जो कि वहाँ पे चीज़ें बेच।
फार्मा की जॉब में सब लोग मतलब उसकी ऑफिस में सब लोग तो आ गए थे, पर अभी भी उसको एक इंसान की जरूरत थी जो कि उसके लिए अकाउंटेंट का काम करेंगे। अब हम लोग देखते हैं कि उसके फार्मा के डैड के जो अकाउंटेंट थे वो रिटायर हो रहे थे, क्योंकि उनके पैरों में बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही थी, मतलब वो चल नहीं पा रहे थे ढंग से। इसलिए फार्मा उन्हें बोलता है क्या अगर मैं आपकी परेशानी ठीक कर दूँ तो क्या आप मेरे लिए फार्म मतलब अकाउंटेंट का काम करेंगे? तो वो इंसान भी बोल देता है ठीक है मैं काम करूँगा, और वो अपने डैड से पूछने चले जाता है और उसके डैड भी बोल देते हैं ठीक है तुम अकाउंटेंट को अपने काम के लिए रख सकते हो, मुझे कोई परेशानी नहीं है। और फार्मा की ये बातें सुन के उसके डैड उसे काफ़ी ज़्यादा पैसे भी दे देते हैं, जिससे कि उसका काम बहुत ही ज़्यादा अच्छा चल सके। और हम लोग देखते हैं कि फार्मा के अब शॉप में अब लोग टोटल चार जने हो सकते थे, एक फार्मा, एक उसकी टीचर और एक उसकी मेड और एक अकाउंटेंट। पर एक महीना बीत चुका था, अभी तक उनकी शॉप में कोई भी नहीं आया होता। बस वहाँ पे एक ओल्ड मैन आता था जो कि हमेशा तीन टॉफीज खरीद के चला जाता था। भाई ये कैंडीज तो हमारे यहाँ पे भी मिलती थी, जिनको अब मिंट के नाम से बोलते हैं। और हम लोग देखते हैं कि उसके डैड मॉम डैड भी आ जाते हैं वेश बदल के, पर वो उन्हें बहुत ही आसानी से पहचान लेता है। अब उसके डैड बोलते हैं कि आखिर तुम्हारी केमिस्ट की शॉप चल क्यों नहीं रही है, आखिर क्या परेशानी है? तो वो अपने डैड को बोलता है आइए डैड आप देखिए, अगर आपको कोई कमी लगती है तो आप मुझे ज़रूर बताइए, काश मैं भी इतना जिम्मेदार इंसान बन पाता, पर मैं अभी नहीं बन पाया हूँ। और वो अपने डैड को पूरी केमिस्ट की शॉप दिखाने लग जाता है कि यहाँ पे हमने मेडिकल सुविधा रखी और यहाँ पे हमने पेशेंट्स के रेस्ट करने के लिए रूम बना के रखे हैं। अब वो वहाँ पे उसके डैड को तो उसकी कोई कमी नहीं लगती, तभी उसकी मॉम उसे एक एडवाइस देती है, तुम क्यों ना मतलब केमिस्ट के साथ साथ तुम कोई ब्यूटी क्रीम्स क्यों नहीं बेचते जो कि उन औरतों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी, जिससे कि तुम्हारे यहाँ पे भीड़ बनी रहेगी। अब उसके डैड बोलते ये सब तो ठीक है, पर तुम्हें एक बात का ध्यान रखना है कि तुम उन ब्यूटी क्रीम्स में कोई भी प्रकार का केमिकल यूज़ ना करो, ये शरीर के लिए बहुत ज़्यादा हार्म होता है। इसलिए वो इस चीज़ से बहुत ही ज़्यादा एग्री कर जाता है। और तभी हम लोग देखते हैं वहाँ पे एक इंसान आ जाता है जो कि बोलता है कि यहाँ पे केमिस्ट है क्या, बाहर एक लड़की को बहुत ज़्यादा चोट लगी। जैसे वो अंदर जाके बैठता है तो हम लोग देखते हैं कि वो लड़की बहुत ही ज़्यादा बेहोश हो चुकी थी और उसका बहुत ज़्यादा खून बह चुका था। जैसे वो उसे स्कैन करता है तो उसे पता चलता है कि उसने अपने शरीर पे, हाथ पे बहुत ज़्यादा कट लगा रखे हैं, जिसकी वजह से उसका बहुत ज़्यादा खून बह गया और वो वहीं पे बेहोश हो जाती है। अब वो लोग उसे अपने केमिस्ट के शॉप में लेके आ जाते हैं और उसका इलाज भी कर लेते हैं, जिसकी वजह से वो ठीक भी हो जाती है। और वो बोलती है कि एक लड़के ने मेरे को रिजेक्ट कर दिया, मेरे बॉयफ्रेंड ने मेरे को रिजेक्ट कर दिया, इसलिए मैंने अपने हाथों की नसें काट ली थी। अब मुझे समझ में आया लड़कियां इतनी पागल क्यों हो जाती है, हमारे उनके पास हमारे जैसे दूसरे ऑप्शन भी है, मेरे जैसा ऑप्शन भी। आप लोग मुझे फ़ोन कर सकते हो अगर कोई इंटरेस्टेड है तो नाइन सेवन एट फोर इस नंबर पे आप मुझे फ़ोन कर सकते हो। अब हम लोग समझ सकते हैं कि यहाँ पे उसकी केमिस्ट की शॉप धीरे धीरे चलने स्टार्ट हो जाती है, क्योंकि उसने ब्यूटी क्रीम प्रोडक्ट्स बना दिए थे और सबसे पहले वो उसी लड़के पे ट्राई करता है। अब लाते ब्यूटी क्रीम सारी औरतों को बांटने लग जाती है जो कि उनके आसपास रहती है, इसलिए हम लोग समझ सकते हैं कि लाटे की वजह से बहुत ज़्यादा भीड़ मेडिकल शॉप में अब आना स्टार्ट हो जाती है। और हम लोग देखते हैं काफ़ी ज़्यादा क्रीम्स बिकना स्टार्ट हो जाती है जो कि उनके बिजनेस के लिए काफ़ी अच्छा था। इसलिए अब वो सोचता है कि वो एक नई ब्रांच खोल देगा जहाँ पे वो ब्यूटी क्रीम ही रखेगा और उसके लिए उसने काफ़ी ज़्यादा स्टाफ भी हायर कर लिया था। अब सभी लोग यहाँ पे फार्मा की बातें कर रहे थे और उसके क्रीम्स की बातें कर रहे थे क्योंकि उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे चहल पहल होने लगी, इसलिए महारानी तक भी ये बात पहुँच जाती है और वो उसकी ब्यूटी क्रीम्स पहुँचने मतलब चेक करने के लिए मंगवा लेती है। जैसे ही वो अपने होठों पे लिप बाम लगाती है तो उन्हें कुछ अलग ही फील होता है, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा अच्छा फील करती है। अब पता नहीं मेरे अंदर की ये ठरकपन कब जाग गया, मुझे भी नहीं पता। तो वो उन्हें और भी क्रीम्स दिखाता है जिससे कि वो बहुत ज़्यादा सुंदर लग सके और वो बोलती है कि तुम इतने कम दाम में इतनी ज़्यादा ब्यूटी क्रीम्स बेच रहे हो, जिसकी वजह से हम जो नॉर्मल व्यापारी है उनको बहुत ज़्यादा घाटा हो रहा है और ऐसे तो वो रोड पे आ जाएंगे। इसलिए लाते भी यहाँ पे ठीक है, सॉरी फार्मा यहाँ पे बोल देता है ओके महारानी मैं अपनी दवाइयों की और फार्मेसी की मतलब थोड़ी सी प्राइस बढ़ाऊंगा। और हम लोग देखते हैं कि वो लोग बीच के किनारे आए होते हैं अपनी बहन के साथ खेलने के लिए। अब उसकी बहन बार बार जिद कर रही होती है कि मुझे पानी में जाके खेलना है, पानी में जाके खेलना है। पर लाते यहाँ पे मना, फार्मा यहाँ पे मना कर देता है कि नहीं डैड ने हमें मना किया है पानी में नहीं जाने से, पर वो दोनों इतनी रिक्वेस्ट करती है इसलिए फार्मा को वहाँ पे उसे हाँ ही बोलना पड़ता है और वो दोनों जाके पानी में नहाने लग जाते हैं। और हम लोग देखते हैं कि ला फार्मा यहाँ पे बहुत ज़्यादा परेशान होता है क्योंकि पिछली लाइफ में वो अपनी बहन को खो चुका है, तो वो नहीं चाहता है कि इस लाइफ में भी वो अपनी बहन को खोए। तभी हम लोग देखते हैं कि उसकी बहन पानी में डूबने लगती है, इसलिए फार्मा बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से उसकी तरफ बढ़ने लगता है और वो नहीं चाहता कि इस बार मैं अपनी बहन को खोऊं, इसलिए वो बहुत ही तेज़ स्पीड से वहाँ पे जाने लगता है। पर उसकी बहन धीरे धीरे करके डूबने लगती है जो कि बहुत ही ज़्यादा बुरा होता है। और अब इस चीज़ से उसको इतना ज़्यादा गुस्सा था और वो अपनी मैजिकल एनर्जी रिलीज़ कर देता है, जिसकी वजह से पानी के नदी के मतलब इस रिवर के बीचों बीच बहुत बड़ा होल्ड हो जाता है, मतलब होल हो जाता है जहाँ पे पानी का कोई नामो निशानी नहीं होता। अब ये सारी चीज़ें उसकी टीचर भी देख लेती है और फार्मा भी बहुत ज़्यादा अजीब फील कर रहा होता है कि ये सब हो क्या रहा है। तो वो बहुत ज़्यादा खुश होता है कि आखिर उसको ये सब करते हुए किसी ने नहीं देखा। तो हम लोग समझ सकते हैं कि नहीं, उसको उसकी टीचर ने और उसकी उसकी मेड ने उसको देख लिया था, साथ ही में उसको किसी चर्च के एक आदमी ने भी देख लिया होता है जो कि अपने बहुत ज़्यादा के लोग फार्मा को एक डीमन मान रहे थे कि ऐसा तो कोई एक डीमन ही करता है। और हम लोग देखते हैं कि फार्मा की शॉप बहुत ही अच्छे से चल रही होती है और फार्मा की शॉप पे अब बस बहुत ही ज़्यादा भीड़ होने लगी है। तभी हम लोग वहाँ पे दो चर्च के लोगों को देखते हैं जो कि फार्मा पे बहुत ज़्यादा नज़र रखने के लिए आए होते हैं। अब गार्ड्स जैसे ही अगले दिन सुबह शॉप को ओपन करने जाते हैं तो एक घोड़ा गाड़ी आती है और सीधा मेडिकल शॉप में टकरा जाती है, जिसकी वजह से वहाँ पे बहुत ज़्यादा गंदगी हो जाती है, बहुत ज़्यादा कूड़ा कचरा आ जाता है उसकी शॉप में। अब ये सारी चीज़ें उसके डैड को बिल्कुल पसंद नहीं होती। उसके डैड बोलते हैं कोई हमारे बिजनेस को ख़राब करना चाहता है, इसलिए वहाँ पे फार्मर बहुत ही जल्दी वहाँ पे अपनी शॉप पे पहुँच जाता है और उसके साथ वही वर्कर्स होते हैं जो कि उसके ब्यूटी क्रीम्स या दवाइयाँ खरीदते हैं, इसलिए सारे गांव वाले मिलके उसकी मदद कर रहे होते हैं और ये सारी चीज़ें बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। तभी वहाँ पे एक लड़की भाग भाग के आती है, वो बोलती है कि मेरे डैड की तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब है, इसलिए वो फार्मा को अपने साथ चलने के लिए बोलती है। अब फार्मा भी बहुत तेज़ी से उसके साथ घोड़े पे बैठ के उसके डैड का इलाज करने चला जाता है। जैसे ही वो आधे जंगलों के बीच में पहुंचते हैं तो वो लड़की एकदम से गायब हो जाती है। अब फार्मा यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूज था कि आखिर ये सब हो क्या रहा है। तभी हम लोग देखते हैं कि वो चर्च के लोग वहाँ पे आ जाते हैं जो कि फार्मा को देख के बोलते हैं कि हमने सुना है तुम एक डेमन हो, तुमने रिवर को आधे बीच में से खाली कर दिया था। तो फार्मा ये सब सोच ही रहा था कि आखिर ये लोग क्या कर लेंगे और वो फार्मा के ऊपर बहुत ज़्यादा अटैक करने लग जाता है। इसलिए फार्मा उनके ऊपर बहुत ज़्यादा अपनी मैजिकल एनर्जी से इतना ज़्यादा अटैक नहीं करता, क्योंकि फार्मा नहीं चाहता अगर मैंने अटैक किया तो ये सब लोग मारे जाएंगे, इसलिए फार्मा बिल्कुल भी अटैक नहीं करता और उन लोगों को नॉर्मली छोड़ देता है। पर फार्मा भी अब बहुत ज़्यादा परेशान हो चुका था, इसलिए वो अपने मैजिकल एनर्जी को यूज़ करके उन सबको दिखाता है कि मेरे अंदर कितनी ज़्यादा मैंने मैजिकल एनर्जी, और सब लोगों को उनकी औकात पता चल जाती है। जैसे ही वो उसके हाथ पे एक निशान देखते हैं तो वो बोलते हैं ये तो हमारे गॉड है, तो हम लोग इनके ऊपर अटैक क्यों कर रहे थे, और सभी लोग उसके आगे झुक जाते हैं। और फार्मा को पता चलता है कि लुइस को यहाँ पे चोट लग चुकी है, जो कि रेड बाल वाला है, उसको बहुत ज़्यादा चोट लग चुकी है और उसकी सर्जरी करनी होगी। तो वो लुइस बोलता है कि नहीं नहीं, ये तो मेरी गुस्ताखी है कि हमने आपके ऊपर जानलेवा हमला किया, तो ये तो मेरी सज़ा हुई, इसलिए अगर मुझे मरना पड़ा तो भी मुझे कोई गम नहीं। हम लोग इस सीरीज़ का अगला पार्ट जल्दी लेके लौटेंगे। पता नहीं अब इसका सेकेंड सीज़न कब आएगा, जब भी आएगा हम लोग फटाफट से लेके आ जाएंगे। Thank you so much.